हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल YouTubehealth पर। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा घरेलू नुस्खा, एक ऐसा चीज़ जिससे आप बहुत ही जल्दी मां बन सकती है। हर परिवार की चाहत होती है कि शादी के बाद उसके घर में नन्हे मुन्ने बच्चे की किलकारी गूंजे, लेकिन कई बार कुछ कारणों से महिलाओं को गर्भधारण में दिक्कतें आती है। कई बार कुछ आदतों और कंडीशन के चलते महिलाएं चाह कर भी प्रेग्नेंसी कैरी नहीं कर पाती और अवसाद में आ जाती है। अगर महिला गर्भधारण की कोशिश कर रही है और फिर भी गर्भधारण नहीं हो रहा है तो मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी चीज़ जिससे आप बहुत ही जल्दी कंसीव कर सकती हैं। ये नुस्खा नेचुरल है और बहुत ही सस्ती भी है। ये आपको हर घर के किचन में मिल जाएगी। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको इसे यूज़ कैसे करना है, कितनी मात्रा में लेना है, ये पूरा बताने वाली हूँ। आज के समय में खान पान और जीवन शैली का असर फर्टिलिटी पर पड़ता है और ये समस्या हार्मोन्स के असंतुलन, पीसीओडी, मोटापे या फिर ओवरी सिस्ट के कारण हो सकती है। ऐसे में आप दालचीनी का यूज़ कर सकती हैं, जिसे हम मसालों के रूप में यूज़ करते हैं। दालचीनी फर्टिलिटी को बढ़ाता है, मेटाबॉलिज्म को सही करता है। दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं जो आपको कंसीव करने में हेल्प करता है। इसे आप मार्केट से लाकर इसका पाउडर बना लें। इसे आप चाय बनाकर भी पी सकते हैं या फिर आप दूध में मिलाकर पी सकते हैं। आप इसे किसी भी रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसे आपको दिन में दो चुटकी ही लेना है, ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। दो चुटकी दालचीनी का पाउडर आपको कंसीव करने में हेल्प करेगी। इसे आप अपने पीरियड के बाद से ओवुलेशन होने तक यूज़ कर सकते हैं, यानी पीरियड के पाँचवें दिन से पंद्रहवें दिन तक ले सकते हैं, क्योंकि हर किसी का अलग-अलग दिनों में ओवुलेशन होता है। ओवुलेशन के बाद से आपको इसे नहीं लेना है। उसके बाद फिर इम्प्लांटेशन की प्रोसेस शुरू हो जाती है, जिससे आपको गर्म तासीर वाली चीज़ों से परहेज करना होता है। इसके बिल्कुल भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, आप इसे बेफिक्र यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके बताइएगा और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.